दोस्तों अगर आप भी suryakumar yadav को अच्छा कप्तान मानते हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। दोस्तों साउथ अफ्रीका के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी मैच के पंद्रहवें ओवर में suryakumar yadav और sanju samson ने किया साउथ अफ्रीकी खिलाड़ियों के साथ तगड़ा ड्रामा। आखिरकार ऐसा क्या हुआ था बीच मैदान पर कि जमा हो गई थी भीड़। एम्पायर को भी खुद झगड़ा सुलझाने के लिए आना पड़ा। खुद इस पर बड़ा खुलासा करते हुए suryakumar yadav ने पूरी सच्चाई बताई है। क्या बोले suryakumar yadav वो तो आपको वीडियो में दिखाएंगे, तो बने रहिएगा अंत तक हमारे साथ। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि sanju samson और suryakumar yadav में से कौन अच्छा बल्लेबाज है? अपनी कीमती राय हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों जैसा कि आप सभी तो जानते हैं कि भारत और साउथ अफ्रीका के बीच चार मैच की टी ट्वेंटी सीरीज का पहला टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जा चुका है और दोस्तों इस मुकाबले को भारत की टीम ने इकसठ रन से अपने नाम कर लिया। वहीं हम आपको बताएं कि टीम इंडिया इस मैच में बीस ओवर में आठ विकेट के नुकसान पर दो सौ दो रन बनाने में कामयाब हुई थी। लेकिन दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत के लिए इस मुकाबले में सबसे ज्यादा एक सौ सात रन यानी कि शतक जड़ा था sanju samson ने, तो वहीं तिलक वर्मा ने तैंतीस रन की पारी भारत के लिए खेलकर टीम इंडिया को एक बेहतरीन स्कोर तक पहुंचाया था। और दोस्तों हर किसी को यही लग रहा था कि साउथ अफ्रीका की टीम वापसी करने का इरादा जरूर ठानकर मैदान पर आएगी। अब दोस्तों एडन मार्करम और रियान रिकेल्टन के बीच जब साझेदारी शुरू हुई तो दोस्तों यहां पर पहला ही विकेट पहले ही ओवर की चौथी गेंद पर अर्शदीप सिंह ने गिरा दिया, जो कि एडन मार्करम का था। अब दोस्तों कप्तानी आउट हो गया तो बाकी बल्लेबाज भला क्या करते। इस बीच सबसे ज्यादा रन हेनरिक क्लासेन के बल्ले से निकले जिन्होंने पच्चीस रन की पारी खेली। लेकिन दोस्तों इस मुकाबले में एक बड़ा ड्रामा भी देखने के लिए मिला जब रवि बिश्नोई अपना पारी का पंद्रहवां ओवर करवाने के लिए आए थे और दोस्तों इसी ओवर में suryakumar yadav sanju samson के साथ भिड़ते हुए साउथ अफ्रीकी बल्लेबाज मार्को येंसन और Kotjia भिड़ते हुए नजर आए। अब दोस्तों इन दोनों बल्लेबाजों ने यहाँ क्या किया था, अब इस पर खुद बड़ा खुलासा करते हुए suryakumar yadav ने बताया, साउथ अफ्रीकी खिलाड़ी काफी ज्यादा गुस्से में थे क्योंकि उन्हें पता था कि इस मुकाबले में वो अपने मैदान पर हार रहे हैं और इकसठ रन से मिली हार कोई छोटी मोटी हार नहीं होती, वो भी होम ग्राउंड पर। मैं आपको बता दूं कि हमारे खिलाड़ियों की कोई गलती नहीं थी। उस दौरान जब रवि बिश्नोई ने पंद्रहवें ओवर की दूसरी गेंद डाली तो उस गेंद पर Kotjia ने एक रन भागा था, तो sanju samson गेंद को पिच पर से उठाने के लिए मैदान पर आ गए तो मार्को यानसन ने सीधा शिकायत एम्पायर से कर डाली, जिस पर sanju samson काफी ज्यादा गुस्सा हो गए थे। उन्होंने खुद आकर मेरे से कहा कि मार्को यानसन गलत कर रहे हैं, एम्पायर से पेनल्टी पॉइंट लेने के लिए वो कोशिश कर रहे थे और दोस्तों यहाँ पर एम्पायर ने उनकी नहीं सुनी तो उन्होंने sanju samson पर गुस्सा निकालना शुरू कर दिया कि आप पिच के बीच में मत आओ, रेड जोन पर आप आ रहे हैं। और यही पूरा ड्रामा वो करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन एम्पायर ने सही वक्त पर आकर वह ड्रामा साउथ अफ्रीकी टीम का पूरा होने नहीं दिया, वरना साउथ अफ्रीका की टीम पेनल्टी पॉइंट लेकर हमारी टीम के लिए नुकसान कर देती। लेकिन मैं मानता हूं कि sanju samson ने वहां पर बिल्कुल सही एक्शन लिया। अगर वो साउथ अफ्रीकी खिलाड़ी को नहीं रोकते तो वो एम्पायर से जरूर ऐसा करने की कोशिश करते। और sanju samson के ऊपर काफी ज्यादा कुछ फिर suryakumar yadav ने भी कहा कि उन्होंने आज शतक जड़ा, उनको बखूबी रूल्स पता है और आज हम इस मुकाबले को जीते हैं तो sanju samson के शतक की बदौलत, क्योंकि इस पिच पर खेलना गेंदों को इतना भी आसान नहीं हो रहा था, लेकिन संजू ने जिस ढंग से हमें आज मुकाबला जिताया हम उसकी तारीफ करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर suryakumar yadav ने ऐसा बयान देकर करोड़ों हिंदुस्तानियों का दिल जीत लिया। लेकिन अब आप क्या मानते हैं कि सूर्य कुमार ने जो कहा वो सही है या फिर गलत? अपनी राय हमें जरूर बताइएगा।